हेलो दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है इंडियन कार मार्केट में कुछ कारों के साथ बहुत गलत हो रहा है? क्योंकि दोस्तों मैं जिन कारों को आज आपको बताने जा रहा हूं ना, ये बेचारी अपने सेगमेंट में सबसे कम बिकती हैं। एक वजह दोस्तों ये भी हो सकती है कि इंडिया में ज्यादातर कार लोग एक दूसरे को देखकर खरीदते हैं। जैसे अगर हमारे रिलेटिव ने कोई कार खरीद ली या फिर किसी पड़ोसी ने कोई कार खरीद ली तो वो कार भाई हमारे पास भी होनी चाहिए। फीचर्स नहीं देखेंगे, पावर नहीं देखेंगे, बस अगर किसी दूसरे ने ले ली तो वो हमारे पास होनी चाहिए। तो दोस्तों आज मैं आपको ऐसी कुछ कारें बताने जा रहा हूं अपने सेगमेंट में सबसे अच्छी पावर ऑफर करती हैं, सबसे अच्छी सेफ्टी भी ऑफर करती हैं और फीचर्स भी ऑफर करती हैं, फिर भी बेचारी कारों को बहुत कम ही लोग खरीदते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं इन कारों के बारे में डिटेल से। तो दोस्तों मैं संदीप, चलिए फिर बिना किसी तरह के वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं महिंद्रा की एक्सयूवी थ्री डबल ओ से। इस कार के पिछले महीने में 4533 यूनिट सेल हुए हैं। ऐसा तो इस बेचारी कार के साथ तब हो रहा है, ये अपने सेगमेंट में सबसे अच्छी पावर ऑफर करती है। इस कार में आपको 1.5 लीटर डीजल इंजन के साथ 115 bhp की पावर और 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। अगर बात की जाए इस कार के कॉम्पिटिटर्स की, जिसकी वजह से ये कार कम बिकती है, तो नेक्सॉन आपको 1.5 लीटर के इंजन के साथ 113.42 bhp की पावर और 260 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। और मारुति ब्रेजा 1.5 लीटर के पेट्रोल इंजन के साथ 101.65 bhp की पावर और 136.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। और Hyundai की वेन्यू 1.5 लीटर के डीजल इंजन के साथ 113.98 bhp की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। और किया की सोनेट 1.5 लीटर के डीजल इंजन के साथ 113.43 bhp की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। अब आप दोस्तों देख सकते हो एक्सयूवी थ्री डबल ओ अपने सेगमेंट में सबसे अच्छी पावर देती है। इसका एक भी कॉम्पिटिटर्स के बराबर भी पावर नहीं निकाल पाता और सबसे अच्छी सेफ्टी भी यही कार ऑफर करती है। इस कार ने एडल्ट के साथ 5 स्टार का स्कोर किया है और चाइल्ड सेफ्टी में 4 स्टार का स्कोर किया है, जबकि नेक्सॉन ने एडल्ट के साथ 5 स्टार का स्कोर किया है और चाइल्ड सेफ्टी में 3 स्टार का स्कोर किया है। अब बात करें ब्रेजा की, तो ब्रेजा ने एडल्ट के साथ 4 स्टार का स्कोर किया है और चाइल्ड सेफ्टी में 2 स्टार का स्कोर किया है। और वेन्यू और सोनेट का अभी तक स्क्रैच टेस्ट हुआ नहीं है, तो उसका हम आपको बता नहीं सकते। तो देख सकते हो सेफ्टी भी अपने सेगमेंट में सबसे अच्छी ऑफर करती है। और कुछ दोस्तों फीचर्स भी हैं जो अपने सेगमेंट में यही इस कार में ही मिलते हैं, जैसे कि dual zone automatic climate control, front parking sensors, all four disc brake, steering modes, ये सिर्फ आपको एक्सयूवी थ्री डबल ओ में ही देखने को मिलते हैं। और एक चीज और है दोस्तों जो सिर्फ आपको महिंद्रा की एक्सयूवी थ्री डबल ओ में मिलती है, वो है टायर्स। अपने सेगमेंट में सबसे बड़े टायर्स भी ऑफर एक्सयूवी थ्री डबल ओ ही करती है। इस कार में आपको 70 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अभी कर लीजिए और अगर आप चैनल पर भी नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात करते हैं दोस्तों रेनो की क्विड के बारे में। इस कार के पिछले महीने में सात सौ बासठ यूनिट सेल हुए हैं पूरे महीने के अंदर। दोस्तों रेनो क्विड मारुति की ऑल्टो के टेन की वजह से कम बिकती है। अब बात करें दोस्तों दोनों ही कारों में मिलने वाले इंजन की, तो दोनों ही कारों में आपको 1.0 लीटर का इंजन देखने को मिलता है, पर क्विड आपको इस इंजन के साथ सड़सठ बी एच पी की पावर और इक्यानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है और ऑल्टो के टेन इस इंजन के साथ छियासठ बी एच पी की पावर और नवासी न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। मतलब कि दोस्तों थोड़ी सी पावर तो आपको ऑल्टो में ही मिलेगी। चलो और भी आगे और भी चीजें बताता हूँ इस कार के बारे में।
अब डायमेंशन में भी आपको काफी डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों ही कारों में। अगर लेंथ की बात की जाए तो क्विड में आपको सत्रह सौ इकतीस एम एम की मिलती है, जबकि ऑल्टो के टेन में लेंथ पैंतीस सौ तीस एम एम की मिलती है। विड्थ की बात की जाए तो पंद्रह सौ उन्यासी एम एम की क्विड में मिलती है और चौदह सौ नब्बे एम एम की ऑल्टो के टेन में मिल जाती है। और व्हील बेस की बात की जाए तो चौबीस सौ बाईस एम एम का व्हील बेस क्विड में मिलता है और ऑल्टो के टेन में तेईस सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस मिलता है। तो दोस्तों देख सकते हो डायमेंशन में भी ज्यादा स्पेस आपको क्विड में ही मिलता है। रही बात दोनों ही कारों के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो वो भी आपको क्विड में ही ज्यादा मिलता है। क्विड में आपको एक सौ चौरासी एम एम का मिलता है और ऑल्टो की के टेन में आपको एक सौ साठ एम एम का ही ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। इसी के साथ तीन सौ लीटर का बूट स्पेस क्विड में मिलता है और ऑल्टो के टेन में दो सौ चौदह लीटर का ही बूट स्पेस मिल पाता है। अगर बात करें दोस्तों दोनों ही कारों के टायर्स की, तो टायर्स भी आपको क्विड में ही ज्यादा बड़े मिलते हैं। क्विड में आपको चौदह इंचेस के टायर्स मिलते हैं, जबकि ऑल्टो के टेन में सिर्फ तेरह इंचेस के ही टायर मिल पाते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हो, बताओ कितनी चीजें हैं आपको ज्यादा मिल रही हैं, फिर भी बताओ बेचारी क्विड के साथ ऐसा हो रहा है। चलो दोस्तों ये भी समझ में आ जाए कि अल्टो से थोड़ा बहुत कम बिक जाए, वो इस वजह से क्योंकि अल्टो में आपको माइलेज भी मिल जाती है और सीएनजी का ऑप्शन भी मिल जाता है। पर ऐसा नहीं, बताओ सात सौ बासठ यूनिट ही सेल हो रहे हैं, पता नहीं यार क्या हो रहा है बेचारी इस कार के साथ। तो चलिए बात करते हैं अगली कार के बारे में, वो है रेनो की काइगर। शुरुआत करते हैं दोस्तों इस कार के डायमेंशन से, क्योंकि ये अपने सेगमेंट में सबसे अच्छा डायमेंशन ऑफर आपको सिर्फ काइगर ही ऑफर करती है। इस कार में आपको उनतालीस सौ इक्यानवे एम की लंबाई मिलती है, जबकि एक्स्टर में आपको अड़तीस सौ पंद्रह एम की मिलती है, जबकि पंच में अड़तीस सौ सत्ताईस एम की ही मिल पाती है। अगर बात की जाए विड्थ की, तो काइगर में सत्रह सौ पचास एम की विड्थ मिलती है और एक्स्टर में सत्रह सौ दस एम की मिलती है और सत्रह सौ बयालीस एम की पंच में मिल जाती है। अगर हाइट की बात की जाए तो सोलह सौ एम की काइगर में मिल जाती है और एक्स्टर में सोलह सौ इकतीस एम की मिलती है और सोलह सौ पंद्रह एम की पंच में मिल जाती है। व्हील बेस में भी दोस्तों आपको काफी फर्क देखने को मिलेगा। काइगर में आपको पच्चीस सौ एम का व्हील बेस मिलता है, जबकि एक्स्टर में चौबीस सौ पचास एम का मिलता है और चौबीस सौ पैंतालीस एम का पंच में मिलता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, काइगर अपने सेगमेंट में सबसे अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस भी ऑफर करती है, जो कि दो सौ पांच एम का है, जबकि पंच में आपको एक सौ सतासी एम का मिलता है और फ्रॉन्क्स में आपको एक सौ नब्बे एम का मिलता है और एक्स्टर में आपको एक सौ पचासी एम का ही मिलता है। अब आपने देख लिया होगा ग्राउंड क्लियरेंस भी अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा ऑफर काइगर ही करती है। अगर पावर वाइज भी बात की जाए तो अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा पावर भी यही कार ऑफर करती है। ये कार नौ सौ निन्यानवे सीसी के थ्री सिलेंडर इंजन के साथ अठानवे पॉइंट छह बी एच पी की पावर और एक सौ बावन न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है, जबकि मारुति की फ्रॉन्क्स नौ सौ अठानवे सीसी के थ्री सिलेंडर इंजन के साथ अठानवे पॉइंट छह बी एच पी की पावर और एक सौ सैंतालीस न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। अगर बात की जाए एक्स्टर की, तो एक्स्टर ग्यारह सौ सतानवे सीसी के फोर सिलेंडर इंजन के साथ इक्यासी पॉइंट अस्सी बी एच पी की पावर और एक सौ तेरह पॉइंट आठ न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। अगर रही बात पंच की, तो पंच ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी थ्री सिलेंडर इंजन के साथ छियासी पॉइंट तिरसठ बी एच पी की पावर और एक सौ पंद्रह न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। अब दोस्तों आपने ये भी देख लिया होगा कि अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा पावर भी आपको काइगर में ही मिलेगी और कुछ और भी चीजें हैं जो अपने कॉम्पिटिटर से ज्यादा देती है आपको, वो है बूट स्पेस। इस कार में आपको चार सौ पाँच लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जबकि एक्स्टर में आपको तीन सौ इक्यानवे लीटर का मिलेगा और मारुति की फ्रॉन्क्स में आपको तीन सौ आठ लीटर का मिलता है और तीन सौ लीटर का पंच में मिल जाता है। और दोस्तों ऐसा भी नहीं है कि कुछ कार में सेफ्टी वेफ्टी नहीं हो, भाई बिल्ड क्वालिटी बेकार है, सेफ नहीं है कार। इस कार ने दोस्तों global and cap crash test में फोर स्टार का स्कोर किया है। हाँ दोस्तों, अगर बात की जाए इसके कॉम्पिटिटर्स की तो सिर्फ पंच ने फाइव स्टार का स्कोर किया है, बाकी के दोस्तों इसके कॉम्पिटिटर्स का अभी किसी का global and cap crash test नहीं हुआ है। पर देख लो सेफ तो ये भी कार भी है, पर पता नहीं भाई क्या हो रहा है। चलिए अब आगे बात करते हैं अगली कार के बारे में, वो है एमजी की ग्लोस्टर। इस कार के दोस्तों पिछले महीने में सिर्फ दो सौ इक्यावन यूनिट सेल हुए हैं। अगर दोस्तों इस कार का कोई कॉम्पिटिटर है तो सबसे तगड़ी कॉम्पिटिटर इस कार की टोयोटा फॉर्च्यूनर है, जिसकी वजह से ये कार सबसे कम बिकती है। तो चलिए दोस्तों अब इन दोनों ही कारों के मैं आपको इंजन बताता हूँ। टोयोटा फॉर्च्यूनर में आपको सत्ताईस सौ पचपन सीसी के इंजन के साथ दो सौ एक बी एच पी की पावर और पाँच सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है, जबकि एमजी की ग्लोस्टर में आपको उन्नीस सौ छियानवे सीसी के इंजन के साथ दो सौ बारह पॉइंट पचपन बी एच पी की पावर और चार सौ अठहत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। पावर आपको दोस्तों ज़्यादा ग्लोस्टर में देखने को मिलती है, हाँ टॉर्क आपको फॉर्च्यूनर में ज़्यादा मिलेगा। इसी के साथ दोस्तों टोयोटा फॉर्च्यूनर से बड़े टायर्स भी आपको ग्लोस्टर में ही मिलेंगे, क्योंकि ग्लोस्टर में आपको 19 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं, जबकि फॉर्च्यूनर में 18 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। अब आपको इस कार के कुछ फीचर्स बताऊंगा जो आपको सिर्फ ग्लोस्टर ही ऑफर करती है, फॉर्च्यूनर तो आपको कभी देने की ये सोच भी नहीं सकती। इस कार में आपको पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिल जाती है, एडास सिस्टम देखने को मिल जाता है जो कि इंडिया में बहुत ज्यादा पसंदीदा फीचर बन चुका है। इसी के साथ 12 way driver seat adjustment, tyre pressure monitoring system, remote seat heating, driver seat massage, eight way power adjustable co driver seats और ग्लोस्टर में आपको फॉर्च्यूनर से बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम भी देखने को मिलता है। उसी के साथ 360 व्यू कैमरा। अब आप देख सकते हो कितने फीचर्स हैं जो आपको सिर्फ ग्लोस्टर में ही मिलते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, डायमेंशन में भी आपको काफी फर्क देखने को मिलता है। ग्लोस्टर में आपको उनचास सौ पिचासी एमएम की लंबाई मिलती है, जबकि फॉर्च्यूनर में सैंतालीस सौ पचानवे एमएम की मिल पाती है। रही बात दोनों ही कारों की विड्थ की, तो ग्लोस्टर में उन्नीस सौ छब्बीस एमएम की मिलती है और फॉर्च्यूनर में अठारह सौ पचपन एमएम की मिल जाती है। अब बात करें दोनों कारों की हाइट की, तो ग्लोस्टर में आपको अठारह सौ सड़सठ एमएम की मिलती है और अठारह सौ पैंतीस एमएम की फॉर्च्यूनर मिल जाती है। इसी के साथ उनतीस सौ पचास एमएम का व्हील बेस ग्लोस्टर में मिलता है और सत्ताईस सौ पैंतालीस एमएम का व्हील बेस फॉर्च्यूनर में मिल जाता है। अब आप दोस्तों देख सकते हो कैबिन में भी स्पेस आपको ग्लोस्टर ही ज्यादा ऑफर करती है। फिर भी पता नहीं दोस्तों बताओ इतनी कम क्यों बिकती है। अब आप दोस्तों जल्दी से कमेंट करके मुझे ये बताओ कि जो इन कारों के साथ ऐसा हो रहा है वो सही हो रहा है या फिर इन कारों की सेल थोड़ी सी बढ़नी चाहिए, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना। जल्दी मुलाकात होगी किसी दूसरे वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।